मित्रो नमस्कार मैं आज अमरत्सर लोगसाबा छेत्र में एक हमारी भारती जनता पार्टी की योजना बनी है जिसको हम लोगसाबा परवाश योजना बोलता है लोगसाबा छेत्र अमरत्सर में बातावरन भारती जनता पार्टी के फक्स में बनता जा रहा है प्रधान मंत्री नरंद्र मोदी जी की जो नीतिया है उसका प्रभाव दरातल में हमें देखने को मिल रहा है पब्लिक भी जुड़ रही है देखे दो हमारे पिलर हैं जिसको प्रधान मंत्री मोदी जी हमेशा कहते हैं एक है डवलपेंट और दूसरा है गुड़ गवर्नर्ट हमारे शासन के ये दो ही आधार है और इन दो आधारों के आधार पर जब हम कोई एजेंडा लेकर के जाते हैं किसी भी परदेश में तो हमें उसका समर्थन मिलता है अभी आपने देखा होगा कि नौर्थ इस्ट में तीन राज्यों में चुना हो गई कुछ लोगों ने का आप क्रिश्चिन रिटी है लेकिन हम तीनों में सरकार बनाने में शपर होगा अभी तुरूंत आगयाने वाले समय में करनाटका में चुनाव है वहां भी हम सरकार बनाने में शपर होगे दोजार तेईस में हम चल रहे हैं राजस्थान मद्यपरदेश 36 गड़ और तेलंगाना इन राज्यों में भी चुना होगे बड़े राज्यों में विदुरम भी उसके साथ है और फिर तुरुंत बाद 2024 आएगा उसमें हमारे पंजाब में 13 सीटे हैं लगातार हमारा जनाधार भी बढ़ रहा है मोदी जी की नीतियों का आधार भी मजबूत हो रहा है इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि लोग शबा चुनाओं में पंजाब से भारती जनता पार्टी का बहुत ही अच्छा परदर्शन रहने बारा बाकी विशे आपके लिए मैं छोड़ता हूँ कि आप जो पूछेंगे उसका जबाब देनी की मैं कोशिश करूँगा मैंने आपको बताने की कुसिश थी हमारा लोग शबाब परवाश योजना उसके तहत मैं यहां आज अमरसर के दियाद छेतर में आया वाँ मंद्री जी क्यों लगता है आपको कि दोजार चौपीस में बीजेपी जब बहुत बड़ी आधाज होगा परजाब में क्योंकि बीजेपी जबी तक ऐसा वह कुछ किया नहीं कि इस वज़े से लगता हो कि पंजाब के लोगों की बड़ी समस्या है हल हो गई या कुछ ऐसा हो गया कि दिस वज़े से दोजार चौपीस में नरंदर मोदी जी का ग्राफ लगातार बढ़ रहा है तो अगर ममरो पार्लियमेंट बीजेपी से होगा तो पंजाब का विकास बड़ेगा पंजाब में विकास भी तेजी से होगा और जो विकास की रफ्तार है पंजाब की रुकणी नहीं चाहिए ऐसा पंजाब के नागरीक सोचने लगए इसलिए मुझे लगता है अभी तो एक सार हुआ है बाग लेक्शन होई को विदान साब भी बड़ी हार मिली आपको जोड़ी बाती जन्ता पाजिन गोजनांती ती जिपकर आपको क्या लगता है कि आप 24 भी आ गया है लोग वोटे डाल देंगे आपको तेकि एंटी इंकमेंशी तेजी से बड़ी ह हम नहीं कह रहे हैं कि हमें जो ट्रेन में कोई मिलता है कोई हमें एरपोर्ट में मिलता है अवाइजाज में यात्रा करते समय जब आपम बात करते हैं तो एंटी इंकमेंशी तेजी से बड़ी है गवर्देंस नाम की चीज नहीं है लॉइंड ओडर बिगड गया तो पंजाब के नागरिक समझते हैं कि हमने यह सासन ठीक नहीं बनाए ऐसा मैसूस होता हूं को इसलिए हम कहना है राहूल गांदी जी के केस में देखिए मैं यह बताना चाहता हूं आपकी जान कर गिलिए मैं संसिद्य कारे का मंत्री भी हूँ पब्लिक रिप्रेजेंटेशन एक्ट हमने नहीं बनाया जवारलाल नहरुजी के समय बना 1951 में उसमें एक सेक्शन एट है उसका पार्ट थ्री है 2013 में हम सासन बनी थे उसमें एक अमेंडमेंट आया और उसमें सुप्रियम कोट ने में इसको अफोल्ड किया कि अगर दो साल दो साल से ज़्यादा किसी को सजा होगी MP और ML तो जिस दन से सजा होगी उस दन से उसकी सद्दस्ता चली जाएगी यह हमारा तो एक था नहीं अब एक और IPC में प्रावदान है सेक्शन 499 IPC और 500 कि आपको बोलने की आजादी दे इस देश में समिधान के ते लेकिन किसी भी समाज को गाली देने की आजादी नहीं है यह प्रावदान है सेक्शन 499 अब उन्होंने कोलार में 2019 में जान बूज के गाली दी एक मोदी समाज सर्नेम रखने वाले लोगों के लिए तो कोई हट हुआ, कोट में गया, कोट ने सजा सुनाई, सजा सुनाते समें जश साब ने 3-4 बार इनको पूछा कि क्या रहूल गांदी जी आप माफी मांग रहे हो क्या उन्होंने माफी नहीं मांगी तो उसमें तो सजा का प्रावदान था उसका अधार पर सजा हुई दो साल दो साल साधिक सजा होने पर आटोमेटिक वो सजा से नहीं रहता है तो हमारे लोग सबा सची वाले में माननी अद्द्रक्स मौदे ने एक आदेश जारी किया उसके बाद उसी में ही प्रावदान है कि कोई सजारी से नहीं रहेगा तो उसको घर के बारे में भी एक नोटी सारी होता है अगर राहूल गांदी जी ऐसा समझते हैं कि मेरे लिए अलग कानून हो और कोई साधा है ना एंपियो उसके लिए अलग कानून हो ऐसा तो देश में होगा दे कानून तो सबके लिए एक जैसा ही होगा उसमें यह कहा जाता है कि आप संसर सदे से नहीं रहे तो आप मकान खाली करें अगर नहीं करेंगे तो महीने भर तक आपको बजार की दर देनी पड़ेगी बजार की दर वो नहीं देंगे तब इविक्षन आएगा लेकिन नोटीस में ही लोग कह रहे हैं खाली करा रहे हैं हम कह रहे हैं भी संसर सदे से नहीं हो इसलिए आपको हम चेता रहे हैं एक महिने के बाद आपको बजार की दर देनी पड़ीगी अब ये कानून बने वे हैं हमने तो नहीं बनाई ना रूल्स पहले से बने वे हैं वो राउल गांधी पर भी लागू हुए कोलार की सभा में कौन बोला जी हम बोले क्या राउल गांधी बोले ना मैं कह रहा हूं बोलने की अब आजादी है समिधान के तैट लेकिन गाली देने की आजादी नहीं है ये उनको समझना पड़ेगा दूसरा उनको लगता है कि हम तो कुछ भी बोल सकते हैं हम तो special class हैं हमा आपको अपील करने का अधिकार है अपील करिए बीजेपी को गाली क्यों दे रहे हो और इसमें कोई शरकार सजा देती है क्या सरकार नहीं देती है कोट का मामला है इसका मालोब कोट को भी आप नहीं बानोगे आप कोट से भी पुर हो ऐसा राउल गांधी जो सिंग सिंग स पर्दान मंत्री मोदी जी के नेतरते हम चुनाव लडेंगे यह और डबल अपएंट और गुर्ड गवर्नेस यह दो आधार पर ही चुनाव लडेंगे जो पंजisher आपके विविभी जिए उनका का में जी वह बोलनें दो पर्दान मंत्री जी का सोच है कि एक असिक चलता बड़े देश में और हमारा सांसकरती मफंधान वे डेश में stabilis प्राजश का काम है जी इस्टेट सब्जेक्ट वो कह रहे हैं जो सेंटल कोप्मेंट का काम हो हम करी रहे हैं लेकिन लॉय दोर किसका काम है वो इस्टेट का काम है वो इस्टेट में परशासन लगातार हम देख रहे हैं कि यहां के नागरी भी परेशान हो गए इन्हों जो बादे की हैं वो भी पूरे नहीं हो रहे हैं लॉय दोर बिगड गया इसलिए बवस्ता फेल रही है आपने अभी आप बीजेपी की तरफ से पूरा जो बीटिंग कर रहे हैं पूरे पीजेपी बग कर रहे हैं आप ने कोई ऐसा ग्राफ बनाया आप जो पंजाब की लॉइन और को सही कर सके ठीक ठंक से चला से लिए नहीं क्या का लोगों का विश्वास बढ़ा है तो विपक्षी पार्टिंग बोल रहे हैं भी वो कट-कट पुत लिए बीजेभी की केंद्रिकी सरकार की CBI को बोल रहे हैं आपने देखा क्या कि जितने भी विपक्षी लोग हैं वो जो भष्टाचार में लिफ्ट है वो एक हो रहे हैं आपको अमिशाद जी का किसी में था विशे कि जितने किसे हुए हैं उसमें पांस पर हो नहीं होगा मोदी जी के शासन में कोई कितना ही बड़ा आद्मी कौनी हो अगर भष्टाचार करेगा तो जांच अपना काम करेगी आपको लगता है कि यह राश्पदी शासन की तरफ जा रहा है इसान है तेक यह लॉइंड और भिगड गया तो हम कही रहे हैं ना लॉइ हम बीजेपी हमारे बूते पर हम सुनाव लड़ेंगे और फिर मेंने का है डबल अपैर बेट गूड कबर देज़ है तो जनता है फिर आउर देंगे बाश्पदी शासर प्तार में है मेंने दाये है पर इसमीड जाजन हमें ताहरा है नहीं दौ कि था जाह रहा है ठाश्ब यह एड़ा पाल और राष्टपती जी का काम है जी मेरा काम नहीं है मेरा काम है कि लॉइद ओर इसलिए आई बावस्ता फैल गई कानून बावस्ता जो बिगडता बिगडता है तो एइब आइब आफ़ीगार थी है तो डवलपमेंट गाइब होता है गबर्डेंस भी पुरा रखते हैं लेकिन ओवर कॉंफिडेंस वो सही है आपके लिए क्योंकि जब आपकानियों के साथ है तो जेदरी जैसे दिगज भी आनके यहां से तो आपके साथ नहीं है तो कैसे चलेगा यहां देखिये परस्थितियां देश काल और परस्थितियां अलग-अलग होती है अब जिस तरह साथ पंजाब आगे बढ़ा है और जिस तरह की परस्थितियां बने रही है पंजाब के नागरिक पंजाब के लोग चाते हैं कि डवलापेंट होना ही होना चाहिए गवरनेंस होनी होनी चाहिए इस दिश्री से हम कह रहे हैं कि हम 24 में जीते हैंगे हम समिक्षा करेंगे फिर हमारी एक तुनाफ समीथी यह उसमें बैठेंगे फिर हमारा संसिदिय बोर्ड ओंदें करेंगा और जलंदर में भी हमारी सिती बहुत अच्छी है चर्शा चल रही है कि आम आदमी पार्ट को कंडिडिएट नहीं मिल रहा है जलंदर से नहीं मैं उन पार्टी की बात ने कर और हम तो पीज़ेपी की बात करेंगे बीज़ेपी कि पास अच्छे केंडिडेट है और आपको अच्छा केंडेट देंगे बहुत-बहुत धन्यवाद भाईश आप बहुत-धन्यवाद